हेलो स्टूडेंट्स, Navankur Vidyapeeth के digi lessons from the house of Navankur में आप सभी का स्वागत है। आज हम पढ़ने जा रहे हैं कक्षा सात विषय विज्ञान का पाठ तेरह, जिसका नाम है गति एवं समय का अभ्यास प्रश्नोत्तर बाय राजेंद्र सूर्यवंशी सर। तो हम देखते हैं प्रश्न नंबर एक, निम्नलिखित गतियों का वर्गीकरण सरल रेखा के अनुदिश, वर्तुल तथा दोलन गति में कीजिए। पहला है का दौड़ते समय आपके हाथों की गति, तो इसका उत्तर होगा दोलन गति। खा सीधे सड़क पर गाड़ी को खींचते घोड़े की गति, इसका उत्तर होगा सरल रेखा के अनुदिश। गा मैरी गो राउंड झूले में बच्चे की गति, इसका उत्तर होगा वर्तुल गति। घा सीसो झूले पर बच्चे की गति, इसके होगा उत्तर दोलन गति। चा विद्युत घंटी के हथौड़े की गति, इसका होगा दोलन गति। छा सीधे पुल पर रेलगाड़ी की गति, उत्तर होगा सरल रेखा के अनुदिश। अब देखते हैं प्रश्न नंबर दो, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो देखते हैं का समय का मूल मात्रक सेकंड है, उत्तर है सत्य। प्रत्येक वस्तु नियत चाल से गति करती है, उत्तर है असत्य। गा दो शहरों के बीच की दूरियां किलोमीटर में मापी जाती हैं, उत्तर है सत्य। घा किसी दिए गए लोलक का आवर्तकाल नियत नहीं होता, इसका उत्तर है सत्य। रेलगाड़ी की चाल मीटर प्रति घंटे में व्यक्त की जाती है, उत्तर है असत्य। प्रश्न नंबर तीन, कोई सरल लोलक बीस दोलन पूरा करने में बत्तीस सेकंड लेता है, लोलक का आवर्तकाल क्या है? तो उत्तर है, यहाँ हम देखते हैं दोलनों की संख्या दी है बीस, समय दिया है बत्तीस सेकंड, तो हमें आवर्तकाल निकालना है, इसलिए हम आवर्तकाल का सूत्र लगाएंगे। तो आवर्तकाल का सूत्र होता है आवर्तकाल बराबर समय बटे दोलनों की संख्या। तो हमें यहाँ पे समय दिया है बत्तीस सेकंड और दोलनों की संख्या दी है बीस, तो हम इस प्रकार से उत्तर आएगा एक दशमलव छः सेकंड। प्रश्न नंबर चार, दो स्टेशनों के बीच की दूरी 240 किलोमीटर है, कोई रेलगाड़ी इस दूरी को तय करने में चार घंटे लेती है, रेलगाड़ी की चाल परिकलित कीजिए।
तो उत्तर है, यहाँ हम देखते हैं, दूरी दी है 240 किलोमीटर और समय दिया है चार घंटे। तो हमें रेलगाड़ी की चाल ज्ञात करनी है, इसलिए रेलगाड़ी की चाल का सूत्र लगाएँगे। तो रेलगाड़ी की चाल है बराबर दूरी बटे समय। तो दूरी दी है 240 किलोमीटर और समय दिया है चार घंटे, इसलिए उत्तर आएगा 60 किलोमीटर प्रति घंटा। प्रश्न नंबर पाँच, किसी कार के पथमापी का आठ तीस ए एम पर पाठ्यांक सत्तावन हज़ार तीन सौ इक्कीस दशमलव जीरो किलोमीटर है। यदि आठ पचास ए एम पर पथमापी का पाठ्यांक परिवर्तित होकर सत्तावन हज़ार तीन सौ छत्तीस दशमलव जीरो किलोमीटर हो जाता है तो कार द्वारा चली गई दूरी कितनी है? कार की चाल किलोमीटर प्रति मिनट में परिकलित कीजिए। इस चाल को किलोमीटर प्रति घंटा में भी व्यक्त कीजिए। तो उत्तर है इसका पथमापी का पाठ्यांक देखते हैं। आठ तीस पर पाठ्यांक था सत्तावन हज़ार तीन सौ इक्कीस दशमलव जीरो किलोमीटर और आठ पचास पर पाठ्यांक सत्तावन हज़ार तीन सौ छत्तीस दशमलव जीरो किलोमीटर। तो समय अवधि क्या हुई? आठ पचास में से घटाएँगे आठ तीस तो आएगा बीस मिनट। और तय की गई दूरी है सत्तावन हज़ार तीन सौ छत्तीस किलोमीटर में से घटाएँगे सत्तावन हज़ार तीन सौ इक्कीस किलोमीटर तो आएगा हमारा पंद्रह किलोमीटर। इसलिए कार द्वारा चली गई दूरी होगी पंद्रह किलोमीटर। तो हमें चाल निकालना है तो सूत्र लगाते हैं, कार की चाल बराबर दूरी बटे समय, तो आएगा पंद्रह बटे बीस। दूरी दी है पंद्रह किलोमीटर और समय दिया है बीस मिनट, तो उत्तर आएगा हमारा जीरो दशमलव सात पाँच किलोमीटर प्रति मिनट। अब हमें इसे घंटे में परिवर्तित करना है, इसलिए जीरो दशमलव सात पाँच गुणित साठ, साठ का मतलब है यहाँ पे एक घंटे में साठ मिनट होते हैं, तो हमारा उत्तर आएगा पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटा। प्रश्न नंबर छः, सलमा अपने घर से साइकिल पर विद्यालय पहुँचने में पंद्रह मिनट लेती है। यदि साइकिल की चाल दो मीटर प्रति सेकंड है तो घर से विद्यालय की दूरी परिकलित कीजिए। तो यहाँ पे उत्तर है हमारा, देखते हैं, चाल दी है दो मीटर प्रति सेकंड और समय दिया है पंद्रह मिनट, तो क्या हो जाएगा पंद्रह गुणे साठ बराबर नौ सौ सेकंड। यहाँ साठ का गुणा इसलिए किया है क्योंकि समय दिया है मिनट में और चाल दी है सेकंड में, इसलिए हमें समय भी चाहिए सेकंड में, इसलिए तो अब हमें दूरी निकालना है तो दूरी का सूत्र क्या है, दूरी बराबर चाल गुणित समय। तो देखते हैं दो मीटर प्रति सेकंड गुणित नौ सौ सेकंड, तो आ जाएगा हमारा अठारह सौ मीटर, यानी कि इसे हम किलोमीटर में परिवर्तित करेंगे तो एक हज़ार मीटर बराबर होता है एक किलोमीटर, इसलिए उत्तर आएगा एक दशमलव आठ किलोमीटर। प्रश्न नंबर सात, निम्नलिखित स्थितियों में गति के दूरी समय ग्राफ की आकृति दर्शाइए। तो का नियत चाल से गति करती कार और खा सड़क के किनारे खड़ी कोई कार। तो यहाँ पे आपको नियत चाल से गति करती हुई कार का एक ग्राफ दिख रहा है, जिसमें एक सीधी रेखा दिखाई दे रही है, जिसका मतलब है कोई वस्तु नियत चाल से सीधी रेखा में गति कर रही है। और दूसरा है खा सड़क के किनारे खड़ी कोई कार, इसमें आपको कोई भी रेखा दिखाई नहीं दे रही है। इसका अर्थ है कि कोई वस्तु किसी किनारे पर खड़ी है, इसलिए कोई गति नहीं कर रही है और इसका कोई रेखा दिखाई नहीं दे रहा है, इसलिए इस यहाँ पे कोई रेखा दर्शाई नहीं गई है। प्रश्न नंबर आठ, निम्नलिखित में से कौन सा संबंध सही है? का चाल बराबर दूरी गुणित समय, खा चाल बराबर दूरी बटे समय, गा चाल बराबर समय बटे दूरी और घा चाल बराबर एक बटे दूरी गुणित समय। इसका सही उत्तर होगा खा चाल बराबर दूरी बटे समय। प्रश्न नंबर नौ, चाल का मूल मात्रक है का किलोमीटर प्रति मिनट, खा मीटर प्रति मिनट, गा किलोमीटर प्रति घंटा, घा मीटर प्रति सेकंड। तो इसका उत्तर हुआ घा मीटर प्रति सेकंड। देखते हैं प्रश्न नंबर दस, कोई कार 40 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से 15 मिनट चलती है। इसके पश्चात वह 60 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से 15 मिनट चलती है। कार द्वारा तय की गई कुल दूरी होगी का 100 किलोमीटर, खा 25 किलोमीटर, गा 15 किलोमीटर और घा 10 किलोमीटर। तो इसका उत्तर होगा खा 25 किलोमीटर। प्रश्न नंबर 11, मान लीजिए संलग्न चित्र में दर्शाए गए फोटोग्राफ 10 सेकंड के अंतराल पर खींचे गए। यदि इन फोटोग्राफ में 100 मीटर की दूरी को 1 सेंटीमीटर द्वारा दर्शाया गया है तो नीली कार की चाल परिकलित कीजिए। तो देखते हैं उत्तर, चाल बराबर दूरी बटे समय। हमें यहाँ पे चाल निकालना है, इसलिए हमने चाल का सूत्र लगाया है। तो दूरी दी है 100 मीटर और समय दिया है 10 सेकंड, तो भाग देंगे तो क्या आएगा 10 मीटर प्रति सेकंड। प्रश्न नंबर 12, संलग्न चित्र में दो वाहनों ए तथा बी की गति के दूरी समय ग्राफ दर्शाए गए हैं। इनमें से कौन सा वाहन अपेक्षाकृत तीव्र गति से चल रहा है? तो यहाँ पे हम देख सकते हैं एक ग्राफ में ए वाली जो आपकी रेखा है वो बड़ी है और बी वाली रेखा छोटी है। अतः हम कह सकते हैं कि चित्र में दूरी समय ग्राफ का वा का ढाल वाहन ए के लिए वाहन बी की अपेक्षा अधिक है। अतः वाहन ए वाहन बी की अपेक्षाकृत तीव्र गति से चल रहा है। प्रश्न नंबर तेरह, निम्नलिखित दूरी ग्राफों में से कौन उस ट्रक की गति को दर्शाता है जिसमें उसकी चाल नियत नहीं है? तो यहाँ पे चार आपको ग्राफ दिखाई दे रहे हैं, जिनमें पहले में एक सीधी रेखा है लेकिन मुख्य बिंदु से गुजरी, गुजार के नहीं गई है। दूसरे रेखा चित्र है, उसमें भी मुख्य बिंदु से होती हुई कोई रेखा नहीं गई है। तीसरे चित्र में मुख्य बिंदु से रेखा गुजर के गई है, लेकिन आगे जाके उसका समय बढ़ गया है। और चौथी में मुख्य रूप से मुख्य रेखा बिंदु से एक रेखा खींची गई है, जो नियत चाल को दर्शाती है। अब प्रश्न के अनुसार चाल नियत नहीं है तो इसका अर्थ हुआ, इसका उत्तर होगा तीसरा, जिसमें ट्रक की चाल नियत नहीं है, यानी कि रेखा पहले सीधी है, फिर थोड़ी ऊपर की ओर उठ गई है। इसका अर्थ है कि चाल नियत नहीं है। हमारा अभ्यास समाप्त हुआ। धन्यवाद।